जन्माष्टमी के शुभ अवसर पर हम बनाएंगे धनिया की पंजीरी। तो देखिए मैंने बादाम ये मगज लिए हैं, नारियल लिया, इसको मोटे मोटे से टुकड़ों में काट लिया और कुछ देखिए इस तरह से काटा, इसको हम पीस लेंगे बाद में। तो चलिए शुरू करते हैं धनिया की पंजीरी को बनाना। तो धनिया की पंजीरी में सबसे ज़रूरी है धनिया। तो हमने लिया है साबुत धनिया और बादाम भी हम थोड़े से ही लेंगे क्योंकि मैं एक कटोरी के करीब मैंने धनिया की पंजीरी बनानी है। तो देखिए एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर दिया है। तो देखिए धनिया लिया है मैंने एक चौथाई कटोरी। आप जितनी ज़्यादा पंजीरी बनाएं उस हिसाब से आप धनिया ले लें। तो देखिए धनिया को मैंने पैन में डाल के इसको धीमी गैस पे हमने ड्राई रोस्ट करना है। तो इसको धीरे धीरे गैस पे हमने देखिए हल्का हल्का चलाते हुए ड्राई रोस्ट सा कर लेंगे। जब धनिया में से खुशबू आने लगेगी तब हम गैस को बंद कर देंगे। तो इसको लगातार चलाते हुए हमें ड्राई रोस्ट कर लेना है। अगर आप ज़्यादा पंजीरी बना रहे हो तो आप धनिया ज़्यादा लीजिए। तो देखिए धनिया हमारा ड्राई रोस्ट हो चुका है, इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो इसको एक कटोरी में निकाल लेंगे और आगे की देखिए हम रेसिपी की तैयारी करेंगे। तो पैन में मैंने थोड़ा सा डाल दिया है देसी घी और जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिए थे उनको हमने रोस्ट कर लेना है। तो जब घी हमारा गर्म हो जाएगा तब इसमें हम डाल देंगे बादाम और इनको हमने रोस्ट कर लेना है। गैस को हमने बिल्कुल लो पे रखना है ताकि जो हमारे ड्राई फ्रूट्स है वो जले ना, वो हल्के से पक जाएं। तो देखिए इस तरह से हमने बादाम को हल्के से ड्राई रोस्ट कर लेना है लगातार चलाते हुए। घी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, मैंने एक चम्मच के करीब घी लिया। तो इसमें ही हमारी सारे जो ड्राई ड्राई फ्रूट्स हैं वो अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे। तो देखिए बादाम हल्के हल्के से रोस्ट होने लगे, उनका कलर भी चेंज हो चुका है। तो इनको निकाल लेंगे। तो बादाम निकालने के बाद हम इसमें अब डाल देंगे मगज़ के बीज। तो देखिए थोड़ा सा पीछे हो जाए इन्हें डालने के टाइम पे, क्योंकि ये एकदम से जैसे पकेंगे ये ऊपर से चटकेंगे और ऊपर आएंगे एकदम से। तो देखिए ये उछटने लगे हैं, तो आप थोड़े से पीछे होके इसको फ्राई करें। अब इसी में मैंने नारियल का टुकड़े डाल दिए हैं और इनको भी हल्का सा रोस्ट कर देंगे।
तो जन्माष्टमी पे धनिया की पंजीरी ज़रूर बनती है, प्रसाद के रूप में हम ग्रहण करते हैं। तो आप इस तरह से धनिया की पंजीरी बनाएंगे तो पाँच मिनट के में आपकी पंजीरी बनके तैयार हो जाएगी। अगर आपके पास साबुत धनिया ना हो तो आप पिसा हुआ धनिया भी ले सकते हैं। उसको देसी घी में हल्का सा फ्राई करने के बाद उसमें सारी ड्राई फ्रूट्स डाल दें और पिसी हुई चीनी डाल दें। ये नारियल और जो हमारे मगज़ हैं वो अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। तो धनिया भी हमारा ठंडा हो चुका है, तो इसको मैं मिक्सी में पीस लेती हूँ। देखिए इसको मैंने बारीक सा पीस लिया है। अब इसको हमने घी में हल्का सा फ्राई कर लेना है। तो देखिए, और जो सूखा नारियल था बाकी का उसको मैंने पीस लेंगे मिक्सी में। देखिए इसको भी मैंने पीस लिया है। तो पैन में घी है, मैंने इसी में धनिया डाल दिया। हमने इसमें ड्राई रोस्ट कर इसी घी में हमने धनिया को रोस्ट कर लेना है। हल्का सा इसको रोस्ट करेंगे बिल्कुल धीमी गैस पे। अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने नारियल पीस के रखा था उसको उसको भी हल्का सा रोस्ट कर लेंगे क्योंकि वो कच्चा नारियल है अभी। ये धनिया हमारा रोस्ट हो चुका है, तो इसमें मैं नारियल डाल दूंगी। अब इसको भी हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। दोनों चीज़ अच्छे से रोस्ट हो चुकी है तो गैस को कर देंगे बंद और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे दो से तीन मिनट के लिए। जब ये मिश्रण हमारा ठंडा हो जाएगा तब इसमें हम डाल देंगे पिसी हुई चीनी। मीठा आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए मैंने आधी कटोरी के करीब पिसी हुई चीनी ली। अब इसमें मैंने डाल दिया नारियल और मगज़ के बीज। अब डाल देंगे हम बादाम। बादाम को मैंने दो पीसेस में काट लिया था। अब इन चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर देना है। तो लीजिए तैयार है हमारी धनिया की पंजीरी। आपको ये रेसिपी कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस जन्माष्टमी ये रेसिपी ज़रूर बनाएं और भगवान श्री कृष्णजी को अर्पण करें। जब इसको अर्पण करें तो आप इसमें एक तुलसी का पत्ता ज़रूर डाल दीजिएगा। और आप सभी को जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। तो देखिए मिश्रण अच्छे से ठंडा हो चुका है, इसको कटोरी में निकाल लेंगे। देखिए कितनी बढ़िया हमारी धनिया की पंजीरी बनके तैयार हो चुकी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।